हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, आज तेईस जून 2021 है और तेईस जून 2021 के संबंध में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन से क्या महत्वपूर्ण खबरें हैं, दो भर्तियों के संबंध में देख सकते हैं आप लोग। मैंने बताया TGT PGT भर्ती के संबंध में और जो है और सहायक कोषागार लेखाकार भर्ती को लेकर के, साथ में उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भर्ती परीक्षा कैलेंडर को लेकर के क्या खबर है। जी हाँ, जैसा कि आप लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन में पुरानी सरकार यानी जो उसके पूर्ववर्ती सरकार थी वर्तमान के, यानी समाजवादी पार्टी सरकार के समय, अखिलेश यादव के सरकार के समय में बहुत सी भर्तियाँ भी जो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन में पेंडिंग पड़ी हुई हैं। तो उन सब चीज़ों को लेकर के क्या खबरें हैं, जैसा कि आपके पूर्व निर्धारित एग्जाम थे, डेट थे बोरिंग टेक्नीशियन के, साथ में जो है एएसओ के, सहायक संख्या के अधिकारी के साथ फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम थे। तब ये सब परीक्षाएँ कब होंगी, इन सब चीज़ों की भी जानकारी दी जाएगी इस वीडियो के अंतर्गत। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ सहायक कोषागार लेखाकार को लेकर के लगातार मैं देख रहा हूँ कमेंट बॉक्स में बच्चों का कमेंट आ रहा है, अभ्यर्थियों का कमेंट आ रहा है कि अक्सर आखिरकार उसका कल आर्डर आना था। कल मैंने वीडियो भर्ती का क्या अपडेट था वो आपको जो है रिपोर्ट कर दिया था Rahul WiFi चैनल के माध्यम से देर शाम तक। खबरें तो ये आ गई थी दो तीन बजे तक ही और वो है वीडियो भर्ती को लेकर के, लेकिन मैंने अपने फेसबुक पेज से इसको संबंध में जानकारी दे दी थी आप सभी लोगों को। और बात करेंगे अब यहाँ पर जो है सहायक कोषागार लेखाकार भर्ती आर्डर को लेकर के क्या कुछ खबरें हैं और कैलेंडर को लेकर के, साथ में TGT PGT भर्ती को लेकर के। लेकिन उससे पहले चैनल पर नया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लीजिएगा ताकि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयनों के साथ साथ लोक सेवा आयोग प्रयागराज और आरआरबी एनटीपीसी और आरसी ग्रुप डी के साथ उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड की प्रत्येक महत्वपूर्ण खबर Rahul WiFi चैनल के माध्यम से पहुंचाई जा सके। चलिए बढ़ते खबरों में आगे और देखते पूरी खबरें यहाँ से। पहले बात करेंगे भर्ती परीक्षा कैलेंडर को लेकर के जानकारी लेंगे यहाँ से। यहाँ से फ्रेंड्स आप सभी लोग देख सकते हैं लंबित भर्तियों के आवेदकों को भर्ती कैलेंडर का इंतजार। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी यूपी ट्रिपल एस सी पिछले डेढ़ वर्ष से भर्तियों की प्रगति व आगामी कार्यक्रम का कैलेंडर जारी नहीं कर पाया है। इससे वर्षों पहले विभिन्न भर्तियों के लिए आवेदन कर चुके अभ्यर्थी परेशान हैं। उन्हें पता नहीं चल पा रहा है कि लंबित भर्तियों की कार्रवाई कब आगे बढ़ेगी। मंगलवार को जूनियर इंजीनियर भर्ती 2016 व 2018 के आवेदकों ने आयोग पहुंचकर प्रतिवेदन सौंपा था। ये तो बात करेंगे जेई की भर्ती को लेकर के। 2016 और 18 के आवेदकों ने आयोग पहुंचकर प्रत्यावेदन सौंपा। इसमें पाँच वर्ष से लंबित भर्तियों की कार्रवाई आगे बढ़ाने की मांग की गई है। आयोग ने भर्तियों की आगामी कार्रवाई से संबंधित अपना कैलेंडर पिछले वर्ष जनवरी फरवरी में 2020 में मतलब जारी किया था। इसके बाद कोविड महामारी से आयोग की पूरी गतिविधि ठप हो गई। कई भर्तियां ऐसी हैं जिनके लिए आवेदन 2016 और 2018 में मांगे गए थे, इनकी भी लिखित परीक्षा की कार्रवाई अभी भी लंबित है। तो लिखित परीक्षा जैसे थे कितनी बड़ी अभी तक लेट लतीफ़ी चल रही है आयोग में।
इनमें सपा शासन साल से लेकर के इस सरकार तक भर्तियाँ भी शामिल हैं। इधर आयोग ने द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली यानी पीटी को लेकर के चीज़ें आगे बढ़ाई हैं। तहत प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के आवेदन लेने की कार्रवाई शुरू की तो पुरानी भर्तियों के आवेदकों की बेचैनी निश्चित तौर पर बढ़ गई। <coughs> सॉरी। आयोग ने भी अब तक लंबित भर्तियों की कोई जानकारी सार्वजनिक नहीं की है। प्रतिवेदन सौंपने वाले अभ्यर्थियों में शामिल दिनेश सिंह, संदीप दुबे, रोहित प्रभास, शिव कुमार व सूरज कश्यप ने बताया कि आयोग ने पिछले पाँच वर्षों में कई भर्तियों को पूरा किया है और नियुक्ति पद तक विदित हो गए हैं, लेकिन उन लोगों की भर्तियों के बारे में कुछ भी पता नहीं चल रहा है। इसके संबंध में यूपी ट्रिपल एस सी यानी उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन के चेयरमैन श्री प्रभु प्रवीण कुमार ने बताया कि आयोग भर्तियों से संबंधित कैलेंडर तैयार कर रहा है, इसे जल्द जारी करने का प्रयास किया जाएगा। तो चीज़ें ये भी थी, जानकारी थी कि जुलाई माह में जो है भर्ती परीक्षा कैलेंडर को लेकर के आपकी भर्तियों का आपके विज्ञापन जो जारी किए गए थे उसका क्या स्टेटस है उसको लेकर के जो है और संभावना ये भी जताई जा रही है वो पाँच जुलाई को जारी हो सकती हैं। कब? पाँच जुलाई या फिर छः जुलाई को ये जारी करेगा भर्ती परीक्षा कैलेंडर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग। तैयारियां चल रही हैं भर्ती कैलेंडर को लेकर के फ्रेंड। तो ये तो बात हो गई आज जो है नई कैलेंडर को लेकर के, है ना। पीटी को लेकर के तैयारियां तो चल ही रही हैं, आपको पता होगा। पेमेंट अभी केवल हो रहे हैं, रजिस्ट्रेशन बंद हो चुके हैं और पेमेंट पच्चीस तारीख तक होंगे और आपको करेक्शन का मौका दिया गया है जो आप 28 तारीख तक कर सकते हैं। कब? 28 जून 2021 तक इसके संबंध में आप इसको करेक्शन कर सकते हैं। ओके, चलिए अब बात करते हैं हम लोग यहाँ से सहायक कोषागार लेखाकार भर्ती को लेकर के। आप यहाँ से फ्रेंड देख सकते हैं मैंने जो स्टेटस रिपोर्ट अभी रखा है, है ना, सर्विस सिंगल बेंच का मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा है और देख सकते हैं डिस्पोज ऑन कब, बाईस जून को ये डिस्पोज होना था। सर्विस सिंगल बेंच छः सौ बारह दो हज़ार इक्कीस Lucknow, petitioner Prashant Dubey, respondent state of Uttar Pradesh, additional secretary department of finance and और O R S counsel this Deepak Verma, petitioner counsel देख सकते हैं C S C category service petitioner relating to state government employee single bench miscellaneous date of filing seven January दो हज़ार इक्कीस, लास्ट लिस्टेड ऑन बाईस छः दो हज़ार इक्कीस इन कोर्ट नंबर फिफ्टीन, है ना, सर्विस सिंगल बेंच। तो इस केस से कई भी केस जुड़े हुए हैं फ्रेंड्स। यहाँ से चीज़ों को हम लोग और भी आगे देख सकते हैं। तो ये तो पुरानी थी जो पाँच फरवरी की थी। पाँच फरवरी को ये तय हुआ था कि जो है और जो है ये आपका जजमेंट रिजर्व हो चुका है। ये जो पाँच फरवरी की डेट थी आप देख सकते हैं।
ये चीज़ें हैं, आप देख सकते हैं dispose done by sir service single service single bench का केस फाइलिंग नंबर देख सकते हैं चौबीस एक सौ तिरसठ दो हज़ार उन्नीस, Lucknow bench, petitioner Pankaj Singh and five others. Okay, respondent state of Uttar Pradesh. तो यहाँ देखते हैं principal secretary finance Lucknow and others. Counsel of the petitioner Lalta Prasad Mishra थे। कौन थे वकील हमारे? Lalta Prasad Mishra and Manoj Kumar Mishra. Counsel C S C reservation आप देख सकते हैं, service writ petitioner relating to state government. तो मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ, आर्डर तो आ ही चुके हैं फ्रेंड्स। जी हाँ, आर्डर आ चुका है, लेकिन अभी तक अपलोड नहीं किया गया है। तो आर्डर ये भी खबरें मिल रही हैं कि आर्डर जो है कहीं न कहीं अब परीक्षा पुनः कराए जाने को लेकर के है, पुनः परीक्षा कराई जाएगी आपकी सहायक कोषागार लेखाकार भर्ती को लेकर के, नई भर्ती भी हो सकती जारी हो, क्योंकि खबरें ये भी मिल रही हैं कि यह भर्तियों के पक्ष में फैसला नहीं आया है, सरकार के पक्ष में ये फैसला आया हुआ है, लेकिन अभी तक आर्डर अपलोड नहीं किया गया है। हाँ, मुझे जैसे ही जानकारी मिलती है जो भी मैं आपको बताऊंगा कि आखिरकार का सहायक कोषागार भर्ती का क्या आर्डर आया हुआ है, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन मुझे जहां तक खबर प्राप्त हो रही है कि ये अभ्यर्थियों के पक्ष में नहीं आया है, पुनः परीक्षा कराई जाएगी, इसका रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। तो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ थी सहायक कोषागार लेखाकार भर्ती को लेकर के फ्रेंड्स। आगे हम लोग बात करेंगे जो है TGT PGT भर्ती के संबंध में। आप लोग पता होगा कि जो है हमारे चीफ जस्टिस जो थे, हम सॉरी जो जस्टिस ऑनरेबल चंद्रधारी सिंह के कोर्ट नंबर पंद्रह में जो है ये आज आर्डर आना था, यानी बाईस तारीख को आर्डर आना था, लेकिन आर्डर अभी खबरें हैं कि आर्डर आ चुका है, लेकिन अभी तक इसको जो है अपलोड नहीं किया गया है। तो जैसे ही कुछ खबर मिलेगी मैं आपको बताऊंगा, है ना। यहाँ से देख सकते हैं आप लोग, TGT PGT परीक्षा सितंबर महीने में कराए जाने की मांग, है ना। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की TGT PGT परीक्षा दो हज़ार इक्कीस को अगस्त के बजाय सितंबर के पहले सप्ताह में आयोजित करने के लिए प्रतियोगी छात्रों ने उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा से मंगल मंगलवार को लखनऊ में मुलाकात की। इस दौरान डिप्टी सीएम ने छात्रों के प्रस्ताव पर विचार जल्द निर्णय के लिए जाने का आश्वासन भी दिया है। वार्ता के दौरान उप मुख्यमंत्री को छात्रों ने बताया कि कोरोना महामारी के दूसरी लहर के दौरान परीक्षा की तैयारियां प्रभावित हुई हैं और उन्होंने कहा कि किसी भी परीक्षा के आयोजन की परीक्षा तिथि घोषणा के बाद कम से कम दो महीने का अंतराल होना जरूरी है। प्रतियोगी मोर्चा के अध्यक्ष विक्की खान और अनिल उपाध्याय ने बताया कि उप मुख्यमंत्री ने आश्वस्त किया है कि सहानुभूतिपूर्वक विचार कर अतिशीघ्र निर्णय लिया जाएगा और TGT PGT दो हज़ार सोलह कला के अंतिम परिणाम के लिए कहा गया है कि इस मामले में काफ़ी विलंब हो चुका है और इस संबंध में शासन द्वारा आवश्यक निर्देश अतिशीघ्र जारी किए जाएंगे। तो ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ थी।
TGT-PGT भर्ती को लेकर के, यानी सितंबर माह में ये परीक्षा कराए जाने को लेकर के अभ्यर्थियों ने जो है एक आवेदन जो है प्रत्यावेदन सौंपा है जो है किसको, मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश, उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा को। तो परीक्षा कब तक होगी ये तो अभ्यर्थियों ने गुहार लगाई है उप मुख्यमंत्री से डॉक्टर दिनेश शर्मा से। तो ये महत्वपूर्ण खबर थी TGT-PGT भर्ती के सामने। I hope ये खबरों की सीरीज आप सभी लोगों को अच्छा लग रहा होगा। मैं आपको यहाँ बताना चाहता हूँ सहायक कोषागार लेखाकार भर्ती के संबंध में जैसे मुझे और भी जानकारी मिलती है मैं आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करूँगा। प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को जरूर लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।